Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं UP PGT ECONOMICS EXAM के लिए कुछ इंपॉर्टेंट MCQ. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा कि एक्सपेंशन इन डिमांड से आपका क्या मतलब है, जिसे हम बोलते हैं मांग में विस्तार। दो में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, एक्सपेंशन इन डिमांड और इंक्रीज इन डिमांड, मांग में विस्तार और मांग में वृद्धि। तो विस्तार जहाँ है, जहाँ एक्सपेंशन है वहाँ हमेशा डिमांड कर्व में मूवमेंट आपको याद रखना है। एक्सपेंशन जब होगा डिमांड में मूवमेंट होगी, और मूवमेंट कब होती है डिमांड कर्व में, जब उसके खुद के प्राइस में चेंज आता है, किसके कमोडिटी के प्राइस में चेंज आता है। आप चाहे ड्रॉ करके देख लीजिए, ये आपका डिमांड कर्व है, डाउनवर्ड स्लोपिंग, ये प्राइस था, इतने पे क्वांटिटी आप डिमांड कर रहे थे, प्राइस पी से पी वन हो गया, मीन्स डिक्रीज हो गया, तो क्वांटिटी डिमांडेड क्या हो गई, इंक्रीज हो गई, तो मूवमेंट हो रही है, शिफ्टिंग नहीं हो रही, क्या हो रही है, मूवमेंट हो रही है। ऐसी इंक्रीज होगा प्राइस तो अपवर्ड स्लोपिंग होगा, ठीक है। और इंक्रीज इन डिमांड में क्या आता है कि आपकी इनकम इंक्रीज हो गई है, ठीक है, तो उससे क्या होगा, डिमांड का शिफ्ट कर जाएगा, प्राइस में नो चेंज है, ठीक है। ये किसका, इंक्रीज का है कि इंक्रीज इन डिमांड, तो यहाँ पे शिफ्टिंग हो गया, प्राइस तो वही है, आपकी इनकम इंक्रीज हो गई है, तो आपने जो क्वांटिटी डिमांडेड थी वो इंक्रीज कर दी है। क्लियर हो गया आपको। अब नेक्स्ट है आपका who was given new approach the theory of demand in terms of bandwagon effect, snob effect और वेबलन इफेक्ट। ये तीनों ही इफेक्ट इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, इनको अच्छे से कर लेना। अब इसको इनको न्यू अप्रोच किसने दी थी, हार्वे लिबस्टेन ने दी थी, ठीक है, तो ये याद रख लेना। नेक्स्ट है आपका Slutsky substitution effect, where does consumer move. तो स्लट्सकी सब्सटीट्यूशन इफेक्ट में कंज्यूमर कहाँ मूव करता है, टू हायर इंडिफरेंस कर्व, कहाँ पे, हायर इंडिफरेंस कर्व पे। नेक्स्ट है आपका the cross elasticity of demand for complementary goods. तो जो क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है किसके लिए, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स के लिए हमेशा नेगेटिव होती है, ठीक है, क्या होती है, नेगेटिव होती है। और अगर कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स की जगह आ जाए सब्सटीट्यूट गुड्स, क्या आ जाए, सब्सटीट्यूट गुड्स, तो उनके लिए पॉजिटिव होती है, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री के लिए क्या होती है, नेगेटिव होती है क्रॉस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। तो ये इलास्टिसिटी वाला जो टॉपिक है ये इंपॉर्टेंट है, कुछ भी पूछा जा सकता है इसमें, तो अच्छे से कर लेना। The situation in which people are unwilling to make bets in spite of their higher winning prospect when they bet more money is called. तो एक ऐसी सिचुएशन जिसमें लोग बैट करने में इंटरेस्टेड नहीं है जबकि उन्हें पता है कि उनके जीतने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो ये क्या है, कौन सा मतलब सिचुएशन है ये, तो यह सेंट पीटर्सबर्ग पैराडॉक्स है ये, इसमें बताया गया है ये, ठीक है। फिर है ECONOMICS ऑफ स्केल दे रखे हैं आपको चार, कौन कौन से हैं, technical ECONOMICS, labour ECONOMICS, ECONOMICS of concentration, managerial ECONOMICS, ठीक है। तो कौन कौन से जो है इंटरनल ECONOMICS में आएँगे आपको ये बताना है। तो दो पार्ट में जो ECONOMICS ऑफ स्केल है डिवाइड है, इंटरनल और एक्सटर्नल। तो इंटरनल में कौन कौन से आएँगे आपके, फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ, मीन्स टेक्निकल, लेबर और मैनेजरियल। जो एक्सटर्नल ECONOMICS ऑफ स्केल के जो पार्ट हैं, ठीक है, वो सारे ECONOMICS से स्टार्ट है, ऐसे इकोनॉमीज ऑफ कंसंट्रेशन, ठीक है, इस तरीके से स्टार्ट है, तो आप ये भी पहचान बना सकते हैं। फिर है who has classified economics of scale into internal and external, तो किसने क्लासीफाइड किया है? मार्शल ने। किसने क्लासीफाइड किया है? मार्शल ने। नेक्स्ट है pain fate sacrifice monotony felt by factors, तो ये कौन सी ये सर्विस जो है ये कैसी कॉस्ट कहलाती है? ये रियल कॉस्ट कहलाती है, ठीक है। अगर आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो इलेवन ट्वेल्थ की जो माइक्रो और मैक्रो है, ठीक है, क्योंकि पहले ट्वेल्थ में हम लोगों ने पढ़ी थी माइक्रो मैक्रो, अब इलेवंथ में माइक्रो है, ट्वेल्थ में मैक्रो है, तो उसको अच्छे से कर लेना, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है ना ये वहीं से है, रियल कॉस्ट, ठीक है। जो ये कॉस्ट का जो टॉपिक है, हम लोग जो है जो ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की बुक्स तो पढ़ने लगते हैं, लेकिन जो हमारा बेस है वो पढ़ना भूल जाते हैं, तो उस चीज़ पे ध्यान रखना। और कॉब डगलस और सी एस प्रोडक्शन तो मैंने बोला ही है कि अच्छे से कर लेना, तो इसके तो ये आपको रट गया होगा एकदम से। Elasticity of substitution Cobb Douglas का क्या होता है? वन होता है। क्या होता है? वन होता है। When the monopolist is able to sell each separate unit of output at different price, it is called price discrimination of. अब मोनोपोलिस्ट जो क्या है आउटपुट डिफरेंट प्राइस पे बेच पा रहा है, ये कौन से टाइप का डिस्क्रिमिनेशन है? फर्स्ट डिग्री डिस्क्रिमिनेशन है, ठीक है। ये तीनों डिग्री मैंने समझा रखी है आपको, वहाँ से देख लेना आप, M E C one zero one की प्लेलिस्ट में डिग्री तीनों समझा रखी है मैंने। The theory of games was developed by, तो न्यूमन और मॉन्गस्टन ने दी थी। The modified Phillips curve suggested by Tobin, Baumol, Joseph Stiglitz, Oliver Blanchard, तो किसने दिया था ये? जेम्स टॉबिन ने दी थी modified Phillips curve. Tobin assume expected value of capital gain और losses from holding interest bearing asset is always क्या है? जीरो, ऑलवेज जीरो, ध्यान रखना है आपको। टॉबिन्स के बारे में, टॉबिन्स की जो थ्योरी है वो आ सकती है एग्जाम में। A consumer attain equilibrium in case of one commodity, one case, one commodity case में कंज्यूमर का इक्विलिब्रियम कहाँ आता है? जहाँ marginal utility of good equal to price of good होती है। ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये तो वन था, अब in case of two commodity, two commodity के केस में कहाँ होगा? जहाँ पे marginal utility of X divided by P X equal to marginal utility of, ये कैपिटल कर लेना, of Y divided by price of second good equal to marginal utility of money, ठीक है। खाली ये भी आ सकता है, ऐसे भी लिखा आ सकता है, एम you x upon में P X equal to M U Y upon में पी वाई, ठीक है। ये ऐसे भी आ सकता है, एम you x upon में M U Y equal to P X upon में पी वाई, ठीक है। तो ये टू के, टू कमोडिटी के केस में कंज्यूमर इक्विलिब्रियम है।
फिर नेक्स्ट है हमारा आईसी अप्रोच की केस में इक्विलिब्रियम कहाँ होता है? जहाँ slope of IC slope of price line के बराबर होती है। Price line means budget line जो होती है हमारी, प्राइस लाइन को ही बजट लाइन बोलते हैं, ठीक है। तो जहाँ पे आईसी अप्रोच में कहाँ होता है, ये हमारा बजट लाइन है और ये आईसी है, तो जहाँ पे आईसी टेंजेंट होता है, ठीक है, बजट लाइन पे, वहाँ पे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम होता है। द स्लोप ऑफ आईसी, तो स्लोप ऑफ आईसी क्या होता है? Marginal rate of substitution. In case of normal goods demand curve is, तो नॉर्मल गुड्स के केस में कैसा होता है? नेगेटिव स्लोप होता है। Law of demand must fail in case of, law of demand कहाँ नहीं लगता है? गिफिन गुड्स में। गिफिन गुड्स में क्या क्या होता है? प्राइस बढ़ता है तो उनकी डिमांड बढ़ती है, प्राइस घटता है तो डिमांड डिक्रीज होती है। और लॉ ऑफ डिमांड क्या कहता है कि प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो डिमांड डिक्रीज होगी, तो यहाँ law of demand Giffen good के केस में नहीं लगता है। Inferior goods are those good whose income effect is, तो इंफीरियर गुड के केस में इनकम इफेक्ट कैसा होता है? नेगेटिव होता है। कैसा होता है? नेगेटिव होता है, क्योंकि आपकी इनकम इंक्रीज होगी तो आप इनकी डिमांड क्या कर दोगे? आ, कम कर दोगे। घटिया वस्तु बोलते हैं जिसे हम। Which of the following pair represent substitute goods? Substitute goods क्या होते हैं? जो एक दूसरे के स्थान पर यूज़ किया जा सकते हैं। कार पेट्रोल नहीं होगा क्योंकि बिना पेट्रोल के कार कैसे चलेगी। तो जूस और कोल्ड ड्रिंक क्या है यहाँ पे? सब्सटीट्यूट गुड्स हैं। In case of Giffen paradox slope of demand curve, तो यहाँ गिफिन पैराडॉक्स में स्लोप ऑफ डिमांड कर्व कैसा होता है? पॉजिटिव, क्योंकि प्राइस इंक्रीज होगा तो डिमांड इंक्रीज होगी, तो यहाँ स्लोप कैसा होता है? Positive. As a result of rise in consumer income demand curve for coarse grain या इंफीरियर गुड, अब आपकी इनकम राइज हो गई है तो जो डिमांड कर्व है इंफीरियर गुड के केस में क्या होगा? Shift to the left. Demand curve क्या हो जाएगा? लेफ्टवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। आपकी इनकम डिक्रीज हो गई है, पहले आप इतनी डिमांड कर रहे थे इंफीरियर गुड की, तो उसकी जो डिमांड है वो डिक्रीज कर दोगे, आप उससे बेटर जो है गुड वो परचेज करना चाहोगे। If two goods are complementary then rise in price of one result, अगर दो गुड्स क्या हैं कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री जो एक दूसरे के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे अभी कार और पेट्रोल का एग्जाम्पल आया था, तो एक का अगर प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो दूसरे की डिमांड क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी, तो fall in the demand of other good, ठीक है। नेक्स्ट है आपका demand curve is upward sloping for, कौन से केस में होता है? गिफिन गुड के केस में, क्योंकि यहाँ प्राइस और डिमांड में कैसा रिलेशनशिप होता है? पॉजिटिव रिलेशनशिप होता है। तो बस यही क्वेश्चन थे कुछ, और बाकी MCQ भी हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.